बिहार के भोजपुर के गोकुल स्वीट्स में कल दो लड़के समोसा और मिठाई मांगने जाते हैं। गोकुल स्वीट्स का मालिक कहता है कि समोसा और मिठाई लेने के लिए पहले आपको टोकन लेना पड़ेगा। जब टोकन की बारी आती है तब वो दोनों लड़के अचानक से गुस्सा जाते हैं और गोकुल स्वीट्स के मालिक से बहसा बहसी होने लगती है। वो दोनों लड़के कह रहे थे कि हम टोकन नहीं लेंगे, तुम हमको पहचान नहीं रहे हो। गोकुल स्वीट्स का मालिक कहता है, इसमें जान पहचान की क्या बात है, अगर आपको दुकान से समोसे और मिठाई लेने हैं तब आपको टोकन तो लेना ही पड़ेगा। लड़के गुस्सा जाते हैं, पैसा नहीं देते हैं और खूब बहस के बाद वो मालिक के मुंह पर पैसा मारते हैं, दुकान के भीतर जाते हैं और महज 10 सेकंड के भीतर दुकान से निकलकर कहीं चले जाते हैं। लेकिन कहानी यहीं खत्म नहीं होती है। मालिक के मुंह पर जिन दो लड़कों ने पैसा मारा था, वो समोसा और मिठाई वो बिना खाए वहां से चले गए थे और उसके दो घंटे के बाद वो दोनों लड़के लौटते हैं और उसके बाद जो होता है वो आप सुनेंगे तो आपको हंसी आएगी, आपको गुस्सा आएगा और आपको बुरा भी लगेगा बिहार के लिए। पूरी बात हमको बताएंगे, आप हम, हम आपको बताएंगे, लेकिन उससे पहले नमस्कार स्वीकार करिए। मेरा नाम prashantrai है। ये वीडियो रोडवेज ऐप के द्वारा प्रायोजित है। रोडवेज बिहार की एक ऐसी टैक्सी की कंपनी है जो आपको आधे किराए में पूरा बिहार घूमने का मौका देती है। आपको पटना एयरपोर्ट से बिहार के किसी भी गांव में जाना हो या बिहार के किसी भी गांव से पटना आना हो, आपको प्ले स्टोर पर जाना है, रोडवेज का ऐप डाउनलोड करना है, अपना राइड शेड्यूल करना है और आधे पैसों में आप पूरा बिहार घूमने का आनंद ले सकते हैं। अब लौटते हैं भोजपुर के गोकुल स्वीट्स के कहानी पर। अब गोकुल स्वीट्स की कहानी ये थी कि दो लड़के आकर समोसा मिठाई मांगते हैं। दुकानदार जो मालिक वहां का था वो टोकन लेने कहता है, टोकन वो नहीं लेते हैं, फिर बहस होती है, फिर दुकानदार के मुंह पर वो पैसे मारते हैं और फिर वहां से चले जाते हैं। इसके बाद दो घंटे के बाद वो दोनों लड़के वापस आते हैं, मोटरसाइकिल पार्क करते हैं और ताबड़तोड़ गोली चलाना गोकुल स्वीट्स पर शुरू कर देते हैं। उनको इस बात का बुरा लग गया था कि आखिर उनसे आखिर टोकन लेने के लिए दुकानदार ने कैसे कह दिया। उनको ये बात उनके ईगो पर लग गई थी कि वो इतने बड़े आदमी हैं और उनसे कोई पैसा आखिर कैसे मांग सकता है। दुकानदार बता रहा था कि जब वो गोली मार रहे थे तब वो चुपचाप छिपा हुआ था, बचने का प्रयास कर रहा था और वो चिल्ला चिल्ला कर लड़के कह रहे थे कि तुम हमसे पैसा मांगोगे, एक ऐसा दिन ला देंगे कि तुमको हमको पैसा देना पड़ेगा दुकान चलाने के लिए। दुकानदार का नाम है अनीस कुमार सिंह। अनीस कुमार सिंह आरा सासाराम के मेन रोड पर एक दुकान चलाते हैं जिसका नाम है गोकुल स्वीट्स। गोकुल स्वीट्स पर वो रोज जाकर सुबह सुबह बैठते हैं गल्ले पर और शुक्रवार यानी कि कल एक ऐसा वारदात हो गया जिसको लेकर वो अभी तक सहमे हुए हैं।
वो कहते हैं कि आमतौर पर समोसा, मिठाई या कोई भी सामान देने से पहले हम लोग ग्राहकों को कहते हैं कि आप टोकन लीजिए। कल भी मैंने ही ऐसे कहा कि टोकन लेना पड़ेगा आपको, लेकिन वो लोग बोल रहे थे कि आप हमसे पैसा मांगिएगा, आपका इतना हिम्मत हो गया है। उसके बाद वो मेरे मुंह पर पैसा मांगकर मारकर चले गए और दो घंटे बाद आकर बिना कुछ बोले, बिना कुछ पूछे, बिना गुस्सा हुए सीधा बंदूक निकालकर गोली ही चलाने लगे। अनीश कुमार सिंह बताते हैं कि मैं तो एकदम बाल बाल बच गया, अगर मैं कल नहीं छिपता, नहीं भागता तो हो सकता है कि मेरी मौत हो जाती। और ये सब कुछ वहां के सीसीटीवी कैमरा में कैद हो चुका है। फिलहाल इसका वीडियो सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रहा है। लोग बाग लिख रहे हैं कि देखिए यही है सुशासन बाबू का सरकार, और लोग बाग ये भी लिख रहे हैं कि देख लीजिए समोसा और मिठाई के लिए बिहार में क्या-क्या हो सकता है। बाकी पुलिस वालों का कहना है कि सीसीटीवी के आधार पर हम उनको जल्दी गिरफ्तार करेंगे। गिरफ्तारी कब होगी ये हमको नहीं पता, लेकिन समोसा और मिठाई के लिए बिहार में गोली चल गया ये हमको पता है। बाकी आपको क्या लगता है कमेंट बॉक्स में बताइएगा। मेरा नाम प्रशांत है, बहुत बहुत धन्यवाद।